नमस्कार दोस्तों, RK Educare and exclusive educational YouTube channel में आपका स्वागत है। अगर आप पहली बार इस चैनल में आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मित्रों से शेयर करें, वीडियो अंत तक देखिए। आज हम इस वीडियो में आठवीं कक्षा का दूसरा पार्ट raja badalgaya सीखेंगे। In this video we are going to learn 8th class second lesson raja badalgaya. राजा मीन्स किंग, बदलना मीन्स चेंज। इस पाठ के द्वारा हम जानेंगे कि राजा का व्यवहार किस तरह बदल गया। In this lesson we will know how the king's attitude has been changed. यह पाठ कहानी विधा में है। बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास करने के लिए यह पाठ दिया गया है। This lesson is in story method. It is given to build up moral values among the children. पाठ में एक चित्र है। इस चित्र में हमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है? इस चित्र में हमें एक लड़का, लड़के के दाएँ हाथ में ग्लोब और बाएँ हाथ में किताब दिखाई दे रहा है। What can be seen in the picture? In this picture we can see a boy, a globe is in his right hand and book is in his left hand. लड़का क्या कर रहा है? लड़का ग्लोब के सहारे दुनिया के सभी राष्ट्रों को दिखा रहा है। Boy is showing all the nations of the world with the help of a globe. यह लड़का हमें क्या बताना चाहता है? What does the boy want to say? लड़का हमें यह बताना चाहता है कि ज्ञान से दुनिया बदल सकते हैं। The boy wants to say that the world can be changed with knowledge. मैं अब पाठ का सस्वर वाचन करूंगा। जो शब्द आपको कठिन लगे उन शब्दों के नीचे रेखा खींचिए। मैं उन शब्दों का अर्थ समझाऊंगा। I am going to read the lesson. Underline the words which you feel hard. I will explain the words. एक लड़का था, उसका नाम राजेश था। वह जंगल में जा रहा था। रास्ते में उसे एक सोने का सिक्का मिला। वह सोचने लगा, यह सिक्का मेरा तो है ही नहीं, इसे क्या करूं लेकर? जाने किस बेचारे का सिक्का यहाँ गिर गया है। अब न तो इसे रख सकता हूँ और न ही फेंक सकता हूँ, क्या करूँ इसका? एक लड़का था। There was a boy. लड़का मीन्स बॉय। लड़का बहुवचन लड़के। लड़का स्त्रीलिंग लड़की। एक लड़का था। There was a boy. उसका नाम राजेश था। नाम मीन्स नेम। उसका नाम राजेश था। His name was Rajesh. वह जंगल में जा रहा था। He was going in the forest. Jungle means forest. जंगल पर्यायवाची शब्द वन या कानन। वह जंगल में जा रहा था। He was going in the forest. रास्ते में उसे एक सोने का सिक्का मिला। On the way he got a gold coin. रास्ता मीन्स वे। रास्ता बहुवचन रास्ताएं।
सोना मीन्स गोल्ड, सिक्का मीन्स कॉइन, सिक्का बहुवचन सिक्के। रास्ते में उसे एक सोने का सिक्का मिला। On the way he got a gold coin. वह सोचने लगा। सोचना मीन्स टू थिंक। वह सोचने लगा, he was thinking. यह सिक्का मेरा तो है ही नहीं। This coin is not mine. मेरा मीन्स माइन। यह सिक्का मेरा तो है ही नहीं। This coin is not mine. इसे क्या करूं लेकर? What shall I do with it. जाने किस बेचारे का सिक्का यहाँ गिर गया है। Pity on someone who has fallen this coin here. यहाँ मीन्स here, गिरना मीन्स टू फेल डाउन। अब न तो इसे रख सकता हूँ। Now I cannot keep it with me. और ना ही फेंक सकता हूँ। And I could not throw it away. क्या करूँ इसका? What shall I do with it. यह अनुच्छेद पढ़ने के बाद हम कुछ बोध प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। लड़के का नाम क्या था? लड़के का नाम राजेश था। राजेश कहाँ जा रहा था? राजेश जंगल में जा रहा था। राजेश को क्या मिला? राजेश को सोने का सिक्का मिला। यह पाठ किस विधा में है? यह पाठ कहानी विधा में है। फेंकना शब्द का अर्थ क्या है? फेंकना मीन्स टू थ्रो। यह गद्यांश किस पाठ से लिया गया है? यह गद्यांश raja badalgaya पाठ से लिया गया है। यही सब सोचते हुए वह आगे बढ़ा चला जा रहा था। रास्ते में माला जपते हुए एक साधु महाराज उसे मिले। उसने सोचा, क्यों न यह सिक्का साधु को ही दे दूं। राजेश ने जब वह सिक्का साधु को दिया तो सोने के सिक्के को देखकर साधु ने आश्चर्य से कहा, बेटा, यह सिक्का हमारे जैसे साधुओं के लिए नहीं है। इसे तो किसी गरीब को दे दो ताकि वह अपना पेट भर सके। यही सब सोचते हुए वह आगे बढ़ा चला जा रहा था। He was moving forward thinking all these. सोचना मीन्स टू थिंक, आगे बढ़ना मीन्स मूविंग फॉरवर्ड। आगे विलोम शब्द पीछे। यही सब सोचते हुए वह आगे बढ़ा चला जा रहा था। He was moving forward thinking all these. रास्ते में माला जपते हुए एक साधु महाराज उसे मिले। On the way he met a saint who was chanting beads. रास्ते में माला जपते हुए, माला जपना मीन्स चांटिंग बीड्स, माला मीन्स गार्लैंड, माला बहुवचन मालाएं। साधु मीन्स सेंट, साधु स्त्रीलिंग साध्वी।
रास्ते में माला जपते हुए एक साधु महाराज उसे मिले। On the way he met a saint who was chanting beads. उसने सोचा, ही थॉट that क्यों न यह सिक्का साधु को ही दे दूं। Why don't I give this coin to the saint? साधु पर्यायवाची शब्द ऋषि। राजेश ने जब वह सिक्का साधु को दिया तो सोने के सिक्के को देखकर साधु ने आश्चर्य से कहा। Whenever he gave the coin to the saint, on seeing the coin, he said surprisingly that आश्चर्य मीन्स सरप्राइज। बेटा, यह सिक्का हमारे जैसे साधुओं के लिए नहीं है। Son, this coin is not for the saints like me. बेटा मीन्स सन। बेटा स्त्रीलिंग बेटी, बेटा बहुवचन बेटे। बेटा, यह सिक्का हमारे जैसे साधुओं के लिए नहीं है। Son, this coin is not for the saints like me. इसे तो किसी गरीब को दे दो। Give it to any poor. ताकि वह अपना पेट भर सके। So that he can fill his belly or run his family. गरीब मीन्स पूर। गरीब अपोजिट यानी विलोम शब्द अमीर। ताकि सो that. अपना मीन्स सेल्फ, अपना अपोजिट पराया। पेट मीन्स स्टमक, भरना मीन्स टू फिल। इसे तो किसी गरीब को दे दो ताकि वह अपना पेट भर सके। Give it to any poor so that he can fill his belly or run his family. ये दो अनुच्छेद पढ़ने के बाद हम कुछ बोध प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। राजेश को रास्ते में कौन मिले? राजेश को रास्ते में एक साधु मिले। साधु रास्ते में क्या करते हुए जा रहा था? साधु रास्ते में माला जपते हुए जा रहा था। राजेश सिक्का किसे देना चाहा? राजेश सिक्का साधु को देना चाहा। साधु ने सिक्का लेने के लिए क्यों इनकार कर दिया? साधु के अनुसार सिक्का या सोना साधुओं के लिए नहीं है, केवल गरीबों के लिए है, इसलिए वह सिक्के को लेने की इनकार कर दिया। सिक्का शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? सिक्का शब्द का पर्यायवाची शब्द मुद्रा।
साधु की बात मानकर राजेश आगे चला तो उसने देखा कि किसी राजा की सेना चली जा रही है। इतनी बड़ी सेना को देखकर वह सोचने लगा कि जरूर कोई बात रही होगी जो राजा अपनी सेना लिए जा रहे हैं। उसने एक सैनिक से पूछा, भाई, आपके राजा इतनी बड़ी सेना लिए कहाँ जा रहे हैं? साधु की बात मानकर राजेश आगे चला। Rajesh moved forward accepting the words of the saint. तो उसने देखा कि किसी राजा की सेना चली जा रही है। Then he saw that there was an army of the king moving on. मानना मीन्स एक्सेप्टिंग, मानना विलोम शब्द इनकार करना। साधु की बात मानकर राजेश आगे चला तो उसने देखा कि किसी राजा की सेना चली जा रही है। Rajesh moved forward on accepting the words of the saint and saw that there was an army of the king is moving on. इतनी बड़ी सेना को देखकर वह सोचने लगा। He was thinking on seeing the great army. जरूर कोई बात रही होगी। There would be something. जो राजा अपनी सेना लिए जा रहे हैं। That's why the king is moving on along with his army. जरूर मीन्स मस्ट, बात मीन्स वर्ड, बात बहुवचन बातें। इतनी बड़ी सेना को देखकर वह सोचने लगा कि जरूर कोई बात रही होगी जो राजा अपनी सेना लिए जा रहे हैं। On seeing great army, he thought that there would be something. That's why the king is going on along with his great army. उसने एक सैनिक से पूछा। He asked a soldier. सैनिक मीन्स सोल्जर. उसने एक सैनिक से पूछा। He asked a soldier. पूछना मीन्स टू आस्क. भाई, आपके राजा इतनी बड़ी सेना लिए कहाँ जा रहे हैं? भाई मीन्स ब्रदर. आपके राजा इतनी बड़ी सेना लिए कहाँ जा रहे हैं? Bro, where your king is going on along with this great army. उसने एक सैनिक से पूछा, भाई, आपके राजा इतनी बड़ी सेना लिए कहाँ जा रहे हैं? He asked a soldier that bro, where your king is going on along with this great army. यह अनुच्छेद पढ़ने के बाद हम कुछ बोध प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं।
राजेश किसकी बात मानकर आगे बढ़ा? राजेश साधु की बात मानकर आगे बढ़ा। साधु के अलावा राजेश को रास्ते में कौन मिले? साधु के अलावा राजेश को रास्ते में राजा की सेना मिला। सेना को देखकर राजेश ने क्या सोचा? सेना को देखकर राजेश ने यह सोचा कि जरूर कोई बात रही होगी, इसीलिए राजा सेना लिए जा रहे हैं। राजेश सैनिक से क्या पूछा? राजेश ने सैनिक से यह पूछा कि भाई, आपके राजा इतनी बड़ी सेना लिए कहाँ जा रहे हैं? बड़ा शब्द का विलोम शब्द क्या है? बड़ा शब्द का विलोम छोटा। कहाँ शब्द का अर्थ क्या है? कहाँ मीन्स वेयर। ये हमारे राजा शूर सिंह है जो पड़ोसी देश पर आक्रमण कर उसे लूटने जा रहे हैं, उसने जवाब दिया। राजेश राजा के पास गया, सोने का सिक्का उनकी ओर बढ़ाते हुए कहा, लीजिए महाराज, आप इसे रख लीजिए। ये हमारे राजा शूर सिंह हैं। राजा मीन्स किंग, राजा बहुवचन राजाएं, राजा स्त्रीलिंग रानी। ये हमारे राजा शूर सिंह है। This is our king Shur Singh, जो पड़ोसी देश पर आक्रमण कर उसे लूटने जा रहे हैं। पड़ोसी मीन्स नाइबरिंग, देश मीन्स कंट्री, देश पर्यायवाची शब्द राष्ट्र, आक्रमण मीन्स कैप्चर, लूटना मीन्स टू लूट, जवाब मीन्स आंसर, जवाब विलोम शब्द सवाल। ये हमारे राजा शूर सिंह हैं जो पड़ोसी देश पर आक्रमण कर उसे लूटने जा रहे हैं, उसने जवाब दिया। He answered that this is our king Shur Singh and he is going to loot and capture the neighboring country. Rajesh राजा के पास गया। Rajesh went to the king. Pass means near, पास विलोम शब्द दूर। सोने का सिक्का उनकी ओर बढ़ाते हुए कहा। He said on showing the gold coin towards him, लीजिए महाराज, टेक it my Lord, आप इसे रख लीजिए, you can take it. सोने का सिक्का उनकी ओर बढ़ाते हुए कहा, लीजिए महाराज, आप इसे रख लीजिए। The gold coin showing towards him, Rajesh said, take it my lord, you can keep it with you.
ये अनुच्छेद पढ़ने के बाद हम कुछ बोध प्रश्न के उत्तर दे सकते हैं। राजा का नाम क्या था? राजा का नाम शूरसिंह था। राजा सेना लिए क्यों जा रहा था? राजा सेना के साथ पड़ोसी देश पर आक्रमण कर उसे लूटने जा रहा था। राजेश ने राजा को सोने का सिक्का देते हुए क्या कहा? राजेश ने राजा को सोने का सिक्का देते हुए कहा कि लीजिए महाराज, आप इसे रख लीजिए। बेटा, मुझे क्यों देना चाहते हो? राजा ने आश्चर्य के साथ पूछा। महाराज, एक साधु ने कहा था कि जो सबसे गरीब दिखे उसे यह सिक्का दे देना। राजेश करुण स्वर में बोला। मैं राजा हूँ राजा, मैं तुझे गरीब लगता हूँ? राजा क्रोध में बोला। राजा ने आश्चर्य के साथ पूछा। The king asked surprisingly that बेटा मुझे क्यों देना चाहते हो? Son, why do you want to give me it? Rajesh करुण स्वर में बोला। Rajesh said in kinder voice, महाराज, एक साधु ने कहा था, my lord, a saint said that कि जो सबसे गरीब दिखे उसे यह सिक्का दे देना। Give this coin to someone who seems poorest of the poor. महाराज, एक साधु ने कहा था कि जो सबसे गरीब दिखे उसे यह सिक्का दे देना। राजेश करुण स्वर में बोला। Rajesh said in kinder voice that my lord, a saint said that give this coin to someone who seems to be poorest of the poor. राजा क्रोध में बोला। The king said angrily that मैं राजा हूँ राजा, मैं तुझे गरीब लगता हूँ? मैं राजा हूँ, I am the king, मैं तुझे गरीब लगता हूँ? Am I seem to be a poor? मैं राजा हूँ राजा, मैं तुझे गरीब लगता हूँ? राजा क्रोध में बोला। The king angrily said that I am the king, am I seem to you as a poor? ये अनुच्छेद पढ़ने के बाद हम कुछ बोध प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। राजेश के अनुसार सबसे गरीब कौन है? राजेश के अनुसार राजा सबसे गरीब हैं। क्रोध शब्द का अर्थ क्या है? क्रोध मीन्स एंग्री। क्रोध शब्द का विलोम शब्द क्या है? क्रोध शब्द का विलोम शब्द है शांत। महाराज, यदि आप अमीर होते तो दूसरे देश को लूटने के लिए इतनी बड़ी सेना लेकर क्यों जाते? राजेश की बात राजा की समझ में आ गई। उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। राजेश की प्रशंसा करते हुए उन्होंने सेना को वापस लौटने का आदेश दिया। उस दिन से राजा ने अपनी संपत्ति जनता की सेवा में खर्च करना आरंभ कर दिया। महाराज, यदि आप अमीर होते तो, यदि मीन्स if, अमीर मीन्स रिच, अमीर विलोम शब्द गरीब। महाराज, यदि आप अमीर होते तो, my lord whether you are very rich, दूसरे देश को लूटने के लिए, टू लूट अदर कंट्री, दूसरा मीन्स अदर, देश मीन्स कंट्री, दूसरे देश को लूटने, लूटना मीन्स टू लूट, इतनी बड़ी सेना लेकर क्यों जाते? Why do you go along with this great army? महाराज, यदि आप अमीर होते तो दूसरे देश को लूटने के लिए इतनी बड़ी सेना लेकर क्यों जाते? My lord, whether you are rich, why do you go to loot the other country along with your great army? Rajesh की बात राजा की समझ में आ गई। The king understood the words of Rajesh. उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। He felt ashamed of his mistake. गलती मीन्स मिस्टेक, गलती बहुवचन गलतियाँ, गलती विलोम शब्द सही। एहसास मीन्स टू फील। उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। He felt ashamed of his mistake. Rajesh की प्रशंसा करते हुए उन्होंने सेना को वापस लौटने का आदेश दिया। आदेश मीन्स ऑर्डर। आदेश पर्यायवाची शब्द आज्ञा। लौटना मीन्स टू रिटर्न, वापस मीन्स बैक। प्रशंसा मीन्स प्रेज और एडमिरेशन। राजेश की प्रशंसा करते हुए उन्होंने सेना को वापस लौटने का आदेश दिया। He ordered his army to go back by praising Rajesh. उस दिन से राजा ने अपनी संपत्ति जनता की सेवा में खर्च करना आरंभ कर दिया। उस दिन से मीन्स बाय द डे। संपत्ति मीन्स वेल्थ। संपत्ति पर्यायवाची शब्द दौलत। जनता मीन्स पीपल। सेवा मीन्स सर्विस। खर्च करना मीन्स टू स्पेंड और टू एक्सपेंड। खर्च करना विलोम शब्द कमाना। आरंभ means to start और टू बिगिन। आरंभ विलोम शब्द अंत। ये अनुच्छेद पढ़ने के बाद हम कुछ बोध प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। किसकी बात राजा की समझ में आ गई? राजेश की बात राजा की समझ में आ गई। राजा ने किसकी प्रशंसा की? राजा ने राजेश की प्रशंसा की। कौन अपनी गलती का एहसास हुआ? राजा ने अपनी गलती का एहसास हुआ। राजा ने सेना को क्या आदेश दिया? राजा ने सेना को वापस लौटने का आदेश दिया। इस घटना के बाद राजा क्या करना आरंभ कर दिया? इस घटना के बाद राजा ने अपना सारा संपत्ति जनता की सेवा में खर्च करना आरंभ कर दिया। raja badalgaya पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है? raja badalgaya पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि दूसरों के धन पर हमें लालच नहीं होनी चाहिए।
यहाँ पर एक अनुच्छेद दिया गया है। इस अनुच्छेद में कुछ चिन्ह दिखाई दे रहे हैं। भाषा में रुकने के स्थलों की स्पष्टता के लिए कुछ ऐसे चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। For clarity in the language, we use some marks at particular stoppages. These are called punctuation marks, such as full stop, comma, hyphen, inverted commas, question mark, exclamation mark, like this. Comma को अल्पविराम कहते हैं, फुल स्टॉप को पूर्ण विराम, डैश को निर्देशक या योजक, इन्वर्टेड कामास को अवतरण चिन्ह या उद्धरण चिन्ह, एक्सक्लेमेशन मार्क को संबोधन बोधक या विस्मयादिबोधक, क्वेश्चन मार्क को प्रश्नार्थक चिन्ह कहते हैं। हिंदी व्याकरण से संबंधित वीडियोस मैं अलग से बनाऊंगा, प्लेलिस्ट में ढूंढकर आप उसे देख सकते हैं। raja badalgaya पाठ का सारांश। राजेश नामक एक लड़का जंगल में जाते समय उसे एक सोने का सिक्का मिला। वह उसे एक साधु को दिया तो वह इनकार कर दिया और किसी गरीब को देने की सलाह दिया। राजेश उसी जंगल में जाते समय उन्हें राजा की सेना दिखाई दिया तो वह एक सैनिक से पूछकर जाना कि राजा दूसरे देश को लूटने जा रहे हैं। राजेश राजा को सबसे गरीब मानकर उसे सिक्का दे दिया तो राजा क्रोध में बोला कि मैं राजा हूँ, गरीब नहीं। तब राजेश ने करुण स्वर में बताया कि राजा, अगर आप अमीर होते तो दूसरे देश को लूटने क्यों जाते। राजा की बात समझकर राजा सेना को वापस लौटकर सारा संपत्ति प्रजा में खर्च करना शुरू किया। इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि दूसरों की धन पर हमें लालच नहीं होनी चाहिए।
Under the moonlight, and we feel fine.